हेलो एब्रीवन आज मैं आलू का परोठा बनाने जा रही हूँ मेरी बच्चियों को बहुत पसंद है आज मेरे घर में भी थोड़े गेस्ट आएंगे उनको भी में थोड़ा सा खिलाऊंगी बहुत दिन से मेरा भाई मेरे को बोल रहा था दिदी मेरे को आलू का परोठा खिलाओ मैं वो मतलब टाइम नहीं मिल पा रहा था उसको भी और मेरे को भी इसलिए मैं बना नहीं पा रही थी आज मैंने सोचा कि आलू का परोठा बनाया जाए तो भाई को भी मैंने इवाइट किया है गोऌगल आपको अबहुत बहुत बड़े हैं भो भी लुग आयु तो खाए आपको आज आलू का परोठा का एक recipe बना के दिखाने जा रहे हूं प्लिस गाइस अगर आप पर मेरा चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ताकि आप मेरे आने वाले हर वीडियो को आप अची तरह से देख पाए यह एकदम टूटली फ्री है तो आएए मैं आपको दिखाती हूँ किस तरह से मैंने बना यह कुछ ऐसा नहीं है मतलब ज्यादा सक्त काम नहीं है बहुत ही simple easy है मैंने पहले से आठा भी गूत के रखा है आलू को भी उबाल के अच्छे से मैस करके रखा हुआ है बस थोड़ा सा मैं बता दूँगी क्या क्या है इसमें मैंने इंग्डियंस डाला है आये तो मैं आपको दिखाती हूँ जो मैंने बनानी की कोशिश की है नहीं आलू की परवठा बनाना आता है अच्छा तो आये मैं आपको दिखाती हूँ यह देखिए एक केजी मैदा है जिसको मैंने अच्छी तरह से गूट के पंदरा मिनट तक रख दिया है क्योंकि मेरे घर में कुछ गेस्ट भी आएंगे उनके लिए मेरे घर में फैमिली के लिए सब के लिए मैं बनाऊंगी इसलिए थोड़ा सा मैदा मेने ज्यादा गूट के रखा हुआ है और यह देखिये आलू मैंने आलू 500 ग्राम अलू जुसको मैं उबाल के इसमें मैंने दिया है धनिया धनिया दिया था हरी मिर्च और क्या कहते हैं चाब़ जीरा को मैंने बून के ऐसे पेंस्ट करने के बाद इसको में तेल में ऑभिन में बिठा के उसको अच्छी तरह से मैंने गरम करके उसमें आलु को और जो जो मैंने इसमें डाला था जैसे मैंने डाला था धनिया पत्ता और डाला था मैंने हरी मिर्च और जीरा घुना हुआ इसको डाल के तेल में थोड़ा सा अच्छी से मैंने इसको फ्राई कर लिया है अच्छी तरह से गोल करने के बाद इसको मैं थोड़ा सा बेल लूँगी इस तरह से मैंने बेल लिया है अब बेलने के बाद स्मे में आलू को इस तरह से नाल दोटरोंगी, जालने के बाद 이제 अब इस तरह से मूर लूँगी, इस तरह से मैंने लिया है इसको अच्छी तरह सेeger इसको आलू को मैंने डाल दिया था उसके बाद मैंने डालने के बाद इसको अब में बेलूगी बेलने के बाद अब इसमें टाल लूगी वहन में अब इसमें में थोड़ी सी ओयल दूँगी अब इसमें में थोड़ी सी ओयल दूँगी अच्छी तरह से जबा जबा के थोड़ा सब बन इसको बूनूँगी सब्सक्राइब के साथ सब्सक्राइब के साथ सब्सक्राइब के साथ यह बहुत अच्छे दीनर है लंच भी हो सकता है ब्रेकफस्ट भी हो सकता है यह बहुत अच्छा रेसिपी है अब यह बनके तयार है गाइस देके यह मेरे बड़े भाईया है इनको मैं बना के खिला रही हूँ अब यह खा के बताएंगे आलू का परोठा कैसे बना है दारून दारून हाथ से दिखाईए दारून अच्छा है हम लोग बंगाली है न एसलिए ठोड़ा हम लोग दारून दारून बहुत कहते हैं दारून अच्छा है ओके थैंक यू भाया जी आप प्लीज कह दीजिए मेरे चैनल को लाइक, शेयर, कॉमेंट और सब्सक्राइब करने के लिए बुलिए लाइक, शेयर कीजिए सब्सक्राइब कीजिए बला लाइक, शेयर, कॉमेंट कीजिए लाइक, शेयर, कॉमेंट दारून प्लीज सब्सक्राइब कीजिएगा गाईज क्यो भाया जी अब बताईए अच्छे से तो खा रहे है अब अच्छे लग रहा है ना ताडिये ताडिये खाता है ताडिये ताडिये खाता है ताडिये ताडिये का मतलब हिंदी में होता भगा भगा बहुत अच्छे हाँ, एक दाम, एक दाम हेलो गाईज देखिए मैंने कहा था ना मेरा भाई आएगा बिचारा बहुत बीजी रहता है इसलिए लेट आया है फिर भी मैंने उसको बुला कर इसको देखिए खिला रही हूँ मेरा ये छोटा बहुत अच्छा भाई है मेरा स्वीट सा भाई है वो बगल में मेरी दीदी और दीदी की बेटी बैठी है अब देखिए ये खा रहे हैं अब बोलेंगे कैसे बना है बोलो देवासीज कैसे बना है थैंक यू दीदी तुम बोलो खाने का नाम आलू का परोठा बहुत अच्छा ओके थैंक यू देखिए गाईस मेरी बेटी खा रही है मैंने इसको दिया है ये मेरे हस्बेंट जी है हस्बेंट जी इस वक्त थोड़ा फोन में बीजी है देखिए अब वो भी खाने लगे है देखिए मेरी ये आलू की परोठा बनके अब तयार है आई होप मेरी ये रेसेपी आपको पसंद आएगी अगर पसंद आई तो मेरी इस वीडियो को लाइक शियर कॉमेंट कीजेगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजेगा थैंक यू